हेलो फ्रेंड्स, मैं आदित्य जैन और यह video CA CMA final students के लिए है जो अपने एग्ज़ाम फेस करने वाले हैं और उन्होंने अपनी सारी सिलेबस, सारी कोचिंग और सारा अपना तैयारी कंप्लीट कर लिया है। मेरे पास बहुत सारा रिक्वेस्ट आता है कि सर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्ज़ाम के लिए बताइए, और मैं उनको यही जवाब देता हूँ और आज भी मैं यही जवाब दूंगा कि आपको सारा कुछ करके जाना है। कोई भी आप चैप्टर या कोई भी आप कॉन्सेप्ट छोड़कर मत जाइएगा, क्योंकि देखने में आता है कि जो चीज़ आप छोड़कर जाते हो वही एग्जाम में आ जाता है। तो अगर आप CA CMA जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको 100% प्रिपेयर होकर जाना होगा और डेफिनेटली अगर आप 60%, 50%, 70% प्रिपेयर करेंगे तो मार्क्स भी अकॉर्डिंगली कम मिलने के चांसेस रहेंगे। लेकिन यह जो मेरा सीरीज़ है वो इस पॉइंट पे है कि आपकी सारी रिवीजन हो गई है, सारा आपने क्लासेस कर लिया है, सारे कॉन्सेप्ट कर लिए हैं, तो ऐसा हर चैप्टर के 5 ऐसे क्वेश्चंस जो आपको करके जाना है एग्जाम से पहले, मतलब ये छोड़ के नहीं जा सकते, करना तो बहुत कुछ है, ये कम से कम आपने देखा हुआ है कि नहीं एक बार श्योर हो जाऊंगा। मैं कोई सॉल्यूशन नहीं कराऊंगा, मुझे पता है कि ये क्वेश्चन आप 99.99 बच्चों ने ये जो क्वेश्चन मैं दिखाने वाला हूं वो जरूर किए होंगे। अगर फिर भी बाय चांस आपका कोई क्वेश्चन यहाँ पे नहीं हुआ है तो उसका सॉल्यूशन मैं अपने ग्रुप में पोस्ट कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं सिर्फ क्वेश्चंस यहाँ पर रीड करवाऊंगा, आपको दिखाऊंगा कि आप एक तसल्ली कर लीजिए कि आपने ये क्वेश्चन किया है कि नहीं किया है। हर एक चैप्टर का मैं इस तरह से आपको बताऊंगा 5 क्वेश्चन जो आपको करना ही करना है किसी भी हाल में, और आपने जरूर किया होगा। मेरा ये मानना है कि 99.99% बच्चों ने ये जो क्वेश्चन मैं दिखाने वाला हूँ वो जरूर किया होगा, बट एक बार आप श्योर हो जाइए। चलिए फटाफट शुरू करते हैं और ये सीरीज आपका हर चैप्टर का रहेगा, हर एक चैप्टर का अलग एक वीडियो बनेगा, तो बार बार ये बातें मैं रिपीट नहीं करूंगा। करना सब कुछ है, सब कुछ इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन देख लीजिए, जरूर आपने किया होगा, एक बार आपके माइंड में भी रहेगा हाँ ये क्वेश्चन तो मैंने किया है। बाय चांस अगर रह जाता है तो आप इस क्वेश्चन को जरूर देखकर जाइएगा। चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, एक चीज और, ये रजिस्टर्ड बच्चे और अनरजिस्टर्ड बच्चे दोनों के लिए है। रजिस्टर्ड बच्चों को जो क्वेश्चन नंबर है वो मेरे बुक का मिल जाएगा, अनरजिस्टर्ड बच्चों का हो सकता है क्वेश्चन नंबर मैच ना करें, बट क्वेश्चन जरूर आपने किया होगा, मेरा मानना है। तो सबसे पहला आप देखिए हमारे बुक में 13A है। Following financial data available for PQR Limited for the years ending 2008.
8% debenture, 10% bonds, equity shares, reserve and surplus, total assets, asset turnover ratio, effective interest rate. तो यहाँ पर इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट ऑलमोस्ट सारे बच्चे गलती करते हैं। यहाँ पर जो डिबेंचर्स एंड बॉन्ड्स है, बॉन्ड का 10% इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है सेकंड लाइन में, लेकिन अब इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट बोल रहा है 8% हो जाएगा, तो हम लोग इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट 8% लेंगे। 10% जो दिया हुआ है सेकंड लाइन में, 10% बॉन्ड, वो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, उसका कोई यूज नहीं है, 10% बॉन्ड का कोई यूज नहीं है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था इस क्वेश्चन में, होपफुली आपने जरूर किया होगा। Tax rate, current market price, required rate of return, operating profit margin, dividend pay out ratio for the year ending 2008। Income statement बनाना है, you are required to draw income statement. ये क्वेश्चन में काफी कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं। इनकम स्टेटमेंट आपको निकालना है, आपको ग्रोथ रेट निकालना है, फेयर प्राइस निकालना है using growth model, dividend discount model, और आपको ये बताना है opinion on investment in the company's share at current market price. तो हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है। जरूर ये क्वेश्चन किया होगा, किया है तो जरूर यस लिख दीजिएगा अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो। आपको टोटल 5 क्वेश्चन मैं यहाँ दिखाने वाला हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन आपने किया है तो यस कर दीजिएगा। इस तरह से आपको भी एक कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ ये क्वेश्चन मेरा पूरा हुआ हुआ है, मैंने एक बार हाथ से जरूर इसको करके देखा है, एग्जाम से पहले भी मुझे क्वेश्चन जरूर देखना है। क्वेश्चन नंबर 19 हमारे बुक का, और ये क्वेश्चन भी आपने किया होगा। Mister A is thinking of buying shares of 500 at 500 each having face value of 100। Mister A ये सोच रहा है कि 500 रुपए में एक शेयर खरीदे, फेस वैल्यू 100 रुपए है, बोनस रेशियो यहाँ पे डिक्लेयर हो रहा है, 20% का डिविडेंड है और इस 20% को डिविडेंड को हम लोग को बोनस शेयर में भी देना है और जो भी हम इशू करेंगे। सेल करना चाहता है 7 साल बाद 900 रुपए में। जो ब्रोकरेज इंसिडेंटल एक्सपेंसेस हैं वो हैं, दोनों टाइम लगेगा, परचेस के टाइम पे भी सेल के टाइम पे भी। जब हम परचेस कर रहे हैं तो ऐड होगा परचेजिंग अमाउंट में, क्योंकि हमें वो भी पेमेंट करना है, और जब हम सेल कर रहे हैं तो हमें कम मिलेगा तो लेस होगा। परचेस के टाइम ब्रोकरेज ऐड होगा और सेल के टाइम जब हम शेयर सेल करते हैं तो उस अमाउंट में ब्रोकरेज लेस होगा। आई होप ये सारा ट्रीटमेंट आपने किया है। 12% आपका डिस्काउंट रेट है। क्या मिस्टर ए को शेयर बाई करना चाहिए? तो डेफिनेटली करना चाहिए या नहीं करना चाहिए वो डिसीजन लेंगे आप एनपीवी के बेसिस पे। नेट प्रेजेंट वैल्यू अगर पॉजिटिव होगा तो हम बाई करेंगे और नेट प्रेजेंट वैल्यू अगर नेगेटिव होगा तो हम बाई नहीं करेंगे। If so what maximum price should he pay for each share, कितना मैक्सिमम प्राइस प्रत्येक शेयर के लिए हम दे सकते हैं, तो ये हमें देखना होगा। हम उतना दे सकते हैं जिसमें मेरा एनपीवी जीरो हो जाएगा, हम वो उतना उससे ज्यादा नहीं देंगे जिससे मेरा एनपीवी नेगेटिव हो जाए। Maximum to maximum NPV zero, क्योंकि एनपीवी जीरो में मैं इनडिफरेंट पोजीशन में रहता हूं। तो ये क्वेश्चन भी आपने जरूर किया होगा।
क्वेश्चन नंबर 31 हमारे बुक में क्वेश्चन आपके सामने है। Profit after tax, tax rate, equity capitalisation rate, return on investment, retention ratio, number of shares outstanding है 75 लैक्स। सो आपको क्या करना है, the market price of the share of the companies in the bull market was somewhere around 2100 per share. तो 2100 रुपए अभी इसका प्राइस चल रहा है। तो पहले आप फेयर प्राइस निकालेंगे। Advise whether the share of the Golden Limited should be purchased और नॉट। तो सबसे पहले हम लोग इसका फेयर प्राइस निकालेंगे, फिर हम 2100 रुपए जो दिया हुआ है उससे हम कंपेयर करेंगे और हमें यह भी सजेस्ट करना है, also suggest the form of market prevalent as per EMH theory. EMH theory मतलब क्या होता है? एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस थ्योरी, जिसमें हम ये बोलते हैं कि मार्केट वीक है या मार्केट स्ट्रांग है या मार्केट सेमी स्ट्रांग है। ये क्वेश्चन भी यूनिक क्वेश्चन और ये क्वेश्चन जरूर आपने किया होगा, नहीं किया है तो आप समझ लीजिएगा क्योंकि ये आरटीपी एमटीपी का क्वेश्चन है और ये आपसे मिस नहीं होना चाहिए। फाइन। गोर्डन्स मॉडल हमेशा हम यूज करते हैं जब भी इस तरह का डाटा दिया होता है। और G is equal to क्या होता है, growth rate, G is equal to B into R. B मतलब होता है रिटेंशन रेशियो, आर मतलब होता है return on equity. Fine sir. Again एक क्वेश्चन आपके सामने है, द करंट, ये हमारे बुक के ईपीक्यू सेक्शन 1 में है। करंट ईपीएस क्वेश्चन में दिया हुआ है, ग्रोथ 40% है जो आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी लग रहा है, ये 5 साल तक रहेगा। उसके बाद क्या कहा गया है कि अब दिन पर दिन हर साल ये रिड्यूस होता जाएगा 5 साल तक और 10% आके वो स्टेबल हो जाएगा और लीनियर हो जाएगा। लीनियर मतलब इक्वल हो जाएगा। करंटली पे आउट रेशियो 10% है और ये 5 साल तक रहेगा। And from the beginning of sixth year till the end of 10th year the pay out ratio will be linearly increase and stabilize at 50% at the end of 10th year. तो बहुत अच्छा डाटा है, आपको बस ये रखना है कि आपको क्या-क्या मिल रहा है। आप पूरा पहले आप पहले देख लीजिए आपको क्या-क्या मिल रहा है एंड then फिर आपको डिस्काउंट करना है। The post tax cost of capital 17% आपको डिस्काउंट रेट दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है intrinsic value of the company's stock. Intrinsic value मतलब होता है fair price. Variable growth rate model है, आप पहले देख लीजिए सारा टाइमलाइन में रख के 1 से 10 साल तक मुझे क्या-क्या मिल रहा है क्वेश्चन की लैंग्वेज से कुछ समझते हुए, एंड then फिर आप डिस्काउंट करके आंसर निकालेंगे। और अभी मार्केट प्राइस 125 रुपए चल रहा है इस कंपनी का, तो आपको ये भी बताना है ये ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है। आई होप इस तरह के क्वेश्चन भी आपने जरूर किए होंगे, ठीक है। और एक हमारा ईपीक्यू सेक्शन में क्वेश्चन नंबर 2 है, मतलब टोटल अब ये लास्ट अगर आप देखें तो फिफ्थ क्वेश्चन चल रहा है। NM limited is aspiring to enter the capital market in 3 years time. 3 साल में वो कैपिटल मार्केट मतलब स्टॉक मार्केट में आना चाहता है, वो पैसा रेज करना चाहता है।
पैसा प्राइमरी मार्केट से रेज होता है एंड देन फिर शेयर्स को लिस्ट कर दिया जाता है सेकेंडरी मार्केट में। The board wants to attain the target price of 70 for its share at the end of 3 year. Board ये डिसाइड कर रहा है कि उसको 70 रुपए चाहिए at the end of the 3 year. The present value of its share is 52.03। इसका प्रेजेंट वैल्यू दिया हुआ है 52.03। Dividend is expected to grow at the rate of 15% for the next 3 year. 3 साल तक 15% रहेगा। आपको डिविडेंड ग्रोथ मॉडल यूज करते हुए प्रोजेक्शंस बताने हैं। डिस्काउंट रेट है 15%। You are required to calculate the amount of dividend. पहला ऐसा क्वेश्चन होगा, आपने जरूर किया होगा, जिसमें अमाउंट ऑफ डिविडेंड निकालने बोल रहा है वेरिएबल ग्रोथ रेट मॉडल में। इस तरह के क्वेश्चंस में नॉर्मली हमें फेयर प्राइस निकालने के लिए बोलता है। यहाँ पर क्या बोला है, क्योंकि फेयर प्राइस दिया हुआ है that is 52.03, present value price दिया हुआ है, आपको निकालना है amount of dividend to be declared by the board in the base year. मतलब आज हम कितना डिविडेंड डिक्लेयर करें ताकि मेरा टारगेट अचीव हो जाए। तो बहुत ही प्यारा सवाल है, आई होप ये सवाल भी आपने किया होगा। तो ये टोटल हमारे 5 क्वेश्चन हो गए। अगर आपने कोई ऐसा सवाल है जो नहीं किया है तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको ग्रुप में पोस्ट कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप अगर आपने पांचों कर लिया है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखेंगे 1 2 3 4 5 yes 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 yes. मैं चाहता हूँ ये सारे क्वेश्चंस आपने किए हुए होंगे। अगर आपको कोई नया क्वेश्चन लगा तो ज़रूर मुझे बताइएगा, ताकि मेरे भी अपडेशन होगा कि कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने ये 5 क्वेश्चन को, कोई भी ऐसा क्वेश्चन है जो छोड़कर जाने वाले थे एग्जाम में, लेकिन अब आपको जाना नहीं है, अब आपको ये सारे क्वेश्चंस करने हैं और करने तो सभी हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आपको अलग से और अच्छे से देखना है। Thank you so much friends, thank you very much. अब नेक्स्ट मैं वीडियो में बॉन्ड्स के ऊपर 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूं, तो उसके लिए तैयार रहिए। तब तक के लिए thank you so much. Hopefully आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। याद रखिएगा हमारा टारगेट 100% मार्क्स का है और हर बच्चे को 100% मार्क्स टारगेट करते हुए आगे बढ़ना है। थ्योरी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस ग्रुप में मैं इसके सॉल्यूशन को डालूंगा वहाँ पे थ्योरी बुक भी आपको पोस्टेड मिलेगा। फॉर्मूला बुक है, बहुत सारे बच्चे फॉर्मूला भूल जाते हैं, वो भी आपको करना है मस्ट। और कुछ अमेंडेड और न्यू क्वेश्चंस हैं वो भी मैंने पोस्ट किया हुआ है ग्रुप में, आप जरूर टाइम मिले तो जरूर देखिएगा। अगर टाइम नहीं मिले तो बेयर मिनिमम तैयारी करके तो जाना ही जाना है, नहीं तो फिर आप एग्जाम फेस नहीं कर पाएंगे। Thank you so much friends, thank you very very much. Target 100% marks and crore plus salary in finance. Our motto is learn more earn more, क्योंकि जितनी अच्छी लर्निंग होगी उतनी अच्छी अर्निंग होगी। Thank you so much.